अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, हम अपना सेशन कंटिन्यू करते हुए कि feeding and watering of dairy for dairy animals उसका हम दूसरा सेशन पढ़ेंगे आज। आ, तो जिसमें हम जो इनका फ़ीड होता है, कितना फ़ीड देना चाहिए एक एनिमल को, उसके बारे में हमें इस यूनिट में पढ़ना है। बोला जाता है कि एनिमल्स को मोस्टली दो तरह का फ़ीड दिया जाता है। एक होता है कंसनट्रेट फ़ीड, दूसरा होता है फॉडर। ठीक है, कंसनट्रेट फ़ीड कुस फ़ीड को? यह सह फ़ीड आसान एनिमल्स का जिसमें जिसमें हर तरीके के न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड होते हैं एनिमल को। ठीक है, कंसनट्रेट फ़ीड वो फ़ीड होता है जिसमें न्यूट्रिएंट्स, हर तरीके के न्यूट्रिएंट्स अवेलेबल होते हैं, लेकिन इसमें फाइबर कंटेंट जो होता है कम होता है। ठीक है, while as fodder fodder crop होता है, फोडर क्रॉप्स वो क्रॉप्स होते हैं जो पर्टिकुलरली इसलिए ग्रो करते हैं। फोडर क्रॉप जैसे देखो, हम राइस वगैरह उगाते हैं, ठीक है, अपने खेतों में, वो ये तो वो किस पर्पज़ से होता है? वो हमें अपने लिए होता है। ठीक है, तो इसी तरीके से फोडर क्रॉप्स वो क्रॉप्स होते हैं जो एनिमल्स के लिए ग्रो किए जाते हैं। ठीक है, तो बोला जाता है कि एनिमल्स को दो तरह के फीड्स दिए जाते हैं, कंसनट्रेट और फोडर क्रॉप। फोडर क्रॉप्स जो होते हैं, इसमें आ, बोला गया है कि ये सुखा के भी देते हैं और ऐसे ही ग्रीन फॉर्म में भी देते हैं, या तो डायरेक्ट फील्ड से काट के देते हैं जो ग्रीन ही होंगे अभी वैसे भी दिया जाता है एनिमल्स को, या तो एज ड्राई मैटर दिया जाता है। ड्राई मैटर मतलब कि ये ये मैं फोडर क्रॉप जो आना, इनको सुखाया जाता है सूरज की मदद से, सूरज की गर्मी की मदद से इनको सुखाया जाता है और इनका जो सारा मॉइस्चर ख़त्म हो जाता है तो ये बन जाता है ड्राई। ठीक है, तो फोडर क्रॉप्स देते हैं either in the green form और इन द ड्राई फॉर्म। ठीक है, दपान it's always better to meet an animal's fodder requirement from the green feed, यानी कि मोस्टली पज़ क्या करुन, हमें ग्रीन फीड देना चाहिए ज़्यादातर एनिमल्स को। ठीक है, ताकि अब ये आ, क्योंकि एनिमल्स, ये तो सीधी सी बात है, एनिमल तब काम करेगा जब उसको प्रॉपर फूड मिलेगा, वो तब ग्रो करेगा जब फूड मिलेगा, एनर्जी मिलेगी, है ना, वो तब काम करेगा, वो तब हमें दूध देगा। ठीक है, तो वो तब इन शॉर्ट वो तब ज़िंदा रह सकता है जब तक उसको अच्छा फूड मिलेगा। अगर उसको ऐसा हेल्दी फूड नहीं मिलेगा तो वो हमारी आ, हमारे काम का तो नहीं है। तो इसीलिए बोला जाता है कि एनिमल को फूड की ज़रूरत होती है ताकि वो उसकी ग्रोथ हो अच्छे से, लैक्टेशन हो, प्रेगनेंसी हो, काम करे। ठीक है, तो ये सब इन चीज़ों के लिए एक अच्छे फीड की ज़रूरत होती है। अच्छा feed, what does it mean? अच्छे फीड का मतलब ये नहीं होता है साफ़ फीड आना तो था ना, वो फीड जिसमें जिसकी मदद से सारे एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड हो किसको, एनिमल को। ठीक है।
अच्छा फ़ीड रिक्वायरमेंट किस तरीके से दिया जाता है? इसमें थंब रूल मेथड आता है for calculating the feed requirement of the cattles and buffaloes यानी कि हमें कितनी क्वांटिटी में, देखो एक लिमिट होती है, इंसान की भी एक लिमिट है, उसको उसको पता है कि वो कितना खा सकता है, उसी तरीके से या हम अंदाज़ा लगा सकते हैं एक इंसान को कितना फूड देना चाहिए, कितनी क्वांटिटी में देना चाहिए, कितनी मिकदार में देना चाहिए, ठीक है। तो तो इसलिए एक पर्टिकुलर रूल है जिसकी मदद से हमें पता चलता है कि ऐसे कोता फीड पज़ किस कैटल को या बफेलो को देना चाहिए, that is thumb rule. तो <clears throat> उसके बाद estimation of maintenance feed requirement of animal on the basis of dry matter content, ठीक है, यानी फीड रिक्वायर लेकिन on the basis of dry matter. Dry matter मैंने क्या बोला, वो फीड जो ड्राई होगा, ड्राई मतलब जिसमें सारा मॉइस्चर रिमूव किया गया होगा, ठीक है, यानी कि all feeds contain some amount of water. बोलते हैं कि ये जो पहला है कि बोल रहा है कि हमें कितना ड्राई मैटर देना चाहिए एनिमल को, ठीक है, हम वो पढ़ रहे हैं। तो बोलते हैं कि कांह तہِ फीड ٲسِن अत मज कहीं नत कहीं आब प्रेजेंट आसान, ठीक है, पानी प्रेजेंट होता ही होता है। जब ये सारा पानी रिमूव किया जाता है, जब ये सुखाया जाता है इस फीड में से, तो उस चीज़ को नाम दिया गया है ड्राई मैटर, ठीक है ना। एक एनिमल को दिन में ड्राई मैटर मिलना ही चाहिए, जैसे हम घास वगैरह देते हैं, स्ट्रॉ देते हैं, हे देते हैं, घास फूस देते हैं ना हम गायों को जो सूखा होता है, है ना, तो that is dry matter, ठीक है। यानी पर डे एक एनिमल को हेल्थ हेल्थ मेंटेन करने के लिए और ग्रो करने के लिए ड्राई मैटर देना ही देना है, ठीक है। Another largely followed simple thumb rule of animal feeding followed by majority of the farmers to meet the total dry matter requirement of the animal in such a fashion so that one third of dry matter is met for the concentrate and two third of the dry sorry and two third is met for the roughages, ठीक है। यानी कि ये जो ड्राई मैटर दिया जाता है एक एनिमल को एक सिंपल थंब रूल की मदद से बोलते हैं कि इसका जो ड्राई मैटर जो होता है इसका वन थर्ड जो होता है उस is met for concentrates. Concentrate मैंने क्या बोला, कंसनट्रेट वो फीड होता है जिसमें सारे एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड होते हैं एक एनिमल को, लेकिन इसमें फाइबर कंटेंट बहुत कम होता है। And two third is met for the roughages, यानी कि ड्राई मैटर में ज़्यादा क्या गژھِ आसुन, रफेट्स होने चाहिए, कंसनट्रेट्स भी होने चाहिए, ठीक है, वन थर्ड, ठीक है।
जो रफ एज फोडर होते हैं वो हाई फाइबर कंटेंट होता है उनमें प्रेजेंट, ठीक है। कंसनट्रेट्स में बाकी अवेलेबल न्यूट्रिएंट्स होते हैं। जब ये सारे टुगेदर इकट्ठे एक मिलेंगे एक एनिमल को तो उसके सारे उसमें सारे एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड होंगे, वो अच्छे से ग्रो करेगा, ठीक है। अब बोलते हैं कि एनिमल्स जो होते हैं उन्हें हर एक स्टेज पे अलग अलग फीड रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। देखो जैसे एक ह्यूमन बीइंग है, हर एक आ, हमारे पास एक टाइम होता है जिस पे हमें कुछ खाना होता है, ठीक है। लाइक मॉर्निंग में हम टी लेते हैं, लंच में राइस लेते हैं ना। इसी तरीके से एनिमल्स जो होता है उन्हें हर एक वेरियस स्टेज पे क्या होती है फीड रिक्वायरमेंट, ठीक है। ये टेबल दिया गया है यहाँ पे, इस टेबल में लिखा गया है कि किस टाइम पे कितना इनको फीड चाहिए होता है, ठीक है। लाइक अगर हम पहला पढ़ेंगे इंडिजीनियस कैटल्स, यानी कि देसी कैटल्स जो इंडियन कैटल्स होती है, उनको स्ट्रॉ या ड्राई फॉडर कितना चाहिए होता है, फोर टू फाइव के जी, ठीक है, four to five K G. Concentrate कोता गि मिलन one point two five K G. और ये हो गया मेंटेनेंस के लिए, डेली बीइंग के लिए, ठीक है, रोज़मर्रा की लाइफ में इनको इतना दिन में मिलना ही चाहिए। अब अगर मिल्क प्रोडक्शन है, ठीक है ना, यानी कि ये गाव अस दुध दिवान, तो इसको concentrate zero point four K G per litre milk yield पे मिलना चाहिए, ठीक है। अब अगर गाय प्रेग्नेंट है, प्रेगनेंसी टाइम चल रहा है, तो उसको concentrate one point two five K G मिलना चाहिए, ठीक है ना। अब ग्रोथ के लिए, इसकी ग्रोथ बढ़ने के लिए एक्स्ट्रा फीड दिया जाता है, that is one point zero K G concentrate, ठीक है। ये एक छोटा सा टेबल बताया गया है, क्रॉस ब्रीड्स के बारे में बताया है, स्टेज ऑफ प्रोडक्शन अलग अलग टाइम पे क्या फीड लगता है, बफेलोज का, ब्रीडिंग बुल्स के लिए, ब्लॉक्स के लिए। ब्लॉक क्या हो गए, ब्लॉक हो गए वो बुल्स, वो एनिमल्स जो वर्किंग पर्पस के लिए हमें लगते हैं, ठीक है। तो ये सारा टेबल इसी रिलेटेड है। अच्छा, besides the quantity of straw and raw fodder concentrates as shown in the above table, about 15 to 20 kg green fodder should be provided to the animals to fulfill the total nutritional requirement. यानी कि इस सब को छोड़ के भी हमें क्या करना चाहिए, पंद्रह से बीस के जी सब्ज घास पज़िस एनिमल को देना चाहिए ताकि उन्हें न्यूट्रिएंट रिक्वायरमेंट उनकी फुलफिल हो जाए, ठीक है। तो ये होपफुली ये आपको यहाँ तक समझ आ गया होगा। यानी हमने क्या पढ़ा, फीड रिक्वायरमेंट एक एनिमल की कितना उसको देना चाहिए, ठीक है, ड्राई मैटर देना चाहिए, कंसनट्रेट देना चाहिए, फॉडर क्रॉप्स देने चाहिए, ठीक है।
अच्छा major ingredients for feed preparation ये है कुछ। दपान सिंगल फ़ीड इंग्रेडिएंट देखो क्या होता है कि अगर इस अकुई फ़ीड दिमो अकिस चारवस एक कैटल को अगर हम एक ही फ़ीड देंगे तो उसको सारे न्यूट्रिएंट्स थोड़ी मिलेंगे उसे। लाइक एंड ह्यूमंस जो होते हैं वो वो क्यों नहीं एक ही फ़ूड खाता है, वो क्यों अलग अलग फूड्स खाते हैं? ताकि हमें हर एक फ़ूड से न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं, ना कि एक ही फ़ूड से हमारी सारी न्यूट्रिएंट ये हमारा सारा फुलफिल तो नहीं हो जाएगा ना, ठीक है? तो इसीलिए हमें डिफरेंट फ़ूड खाना पड़ता है। इसी तरीके से बोलते हैं कि जानवर अगर कोई फ़ीड खे तो इसके सारे न्यूट्रिएंट्स मत मिलेंगे इसको, ठीक है? तो इसीलिए क्या होता है कि इस वरिया हम जब फ़ीड देते हैं तो हम मिक्स करके देते हैं ताकि अत बन क्या बैलेंस्ड राशन बना, ठीक है ना? यानी कि बैलेंस्ड डाइट बने मन, उस फ़ीड से इनको सारे न्यूट्रिएंट्स फिर मिलेंगे, ठीक है? अब नीचे टेबल में क्या दिया गया है? वही राशन। लाइक पहला है सीरियल्स। सीरियल्स में कॉमन इंग्रेडिएंट्स यानी सीरियल्स में मेज़, वीट, बार्ले, सोरगम, मिलेट्स, इनको मिला के देना चाहिए एनिमल्स को ताकि इनको सारे न्यूट्रिएंट्स मिलेंगे। इसी तरीके से ऑयल केक से बाई प्रोडक्ट्स एनिमल प्रोटीन्स है, mineral source and other vitamin. ये टेबल वो बताया है कि बोलते हैं कि हमें एनिमल को एक ही फ़ीड अगर देंगे तो उसमें सारे न्यूट्रिएंट्स तो नहीं मिलेंगे ना उसको, तो इसलिए हमें डिफरेंट फ़ीड को मिक्स करके देना चाहिए एनिमल को, और वो फ़ीड इस टेबल में मेंशन किया गया है। तो देखो यहाँ पे कुछ इमेज दिखाई गई है जो दिया जाता है इनको खाने के लिए। मेज़ है, कनोला मील है, वीट ब्रान है। वीट ब्रान क्या होता है? जो राइस ब्रान है, जो पोयत वनान है ना, जो जो इसका जो आउटर मोस्ट लेयर होता है ना राइस का, जिसको हस्क बोलते हैं, इसी को मशीन के थ्रू क्या इसको ब्रान बनाया जाता है और एनिमल्स को दिया जाता है। कॉटन सीड केक्स, यानी कि ये सारे फीड्स है किन के लिए? एनिमल्स के लिए, ठीक है। तो होपफुली ये आपको समझ आ गया होगा अभी टॉपिक। तो इसमें हमने सिंपली पढ़ा फ़ीड जो दिया जाता है एनिमल्स को।